आईशा और मुनावर पर अब मुनावर की बेहन का बयान आया है आईशा आई तो इल्जाम लगाने के लिए थी लेकिन उसके बाद मुनावर के साथ उसका जो बॉंड देखने को मिल रहा है आईसा लगता है कि दो बिछड़े हुए दोस्तों जो कई समय के बाद मिले हो और बैटकर चिडिया उट तोधा उट खेल रहे हैं साथ में खाना खा रहे हैं खाना शेयर कर रहे हैं एक दूसरे से कपड़े कॉडिनेट कर रहे हैं तो मतलब क्या करने आई थी आईशा और क्या हमें देखने को मिल रहा है इसको देखकर मुझे लगता है मेरी तरफ हौट सारी ओडियन्स भी सर्प्राइस तो होगी ही लेकिन यहां मुनवर को रोता देखकर अब उसकी फैमिली ने क्या कहा है जाहिर से बात है कि परिवार तो परिशान होगा डिस्चब होगा ही तो मुनवर की बहन ने जो है आगे आकर एक बयान दिया है और वो कहती है कि मैं ज़्यादा बात नहीं करना चाती कुछ दिन रिख जाए चीजों को थोड़ा क्लियर हो जाने दीजिए मुझे लगता है वीकेंड का वार के बाद मैं इसके बारे में कुछ बोर पाऊंगी वीकेंड का वार बीच जाने दीजे इसके बाद वो कहती है उन्हें इस हालत में देखकर बहुत तकलीफ हुई लेकिन वो बहुत मजबूत है वो निश्चित रूप से संभाल लेगा अपने आपको और वापस अपने गेम पर ध्यान देगा मैं आपको बता दूँ चाहूंगी कि मुनवर रियल लाइफ में भी बहुत एमोशनल है बहुत असानी से रो देता है हाला कि मुझे यकीन है अल्ला चीज़े बहतर करेगा तो इस तरीके का बयान अब मुनवर की बहुत ने दिया है जाहिर से बात है कि वो कह रही है कि वीकेंड का वार के बाद बताऊंगी यानि कि वो देखना चाहती है कि सलमान का इन सारी चीजों पर क्या रियाक्शन है तो आपको क्या लगता है कि इस सारी चीजे बाहर से प्लान की गई है आपकी क्या राय है जरूर बताईएगा